नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Defence Show के एक और एपिसोड में, जहां मैं लेकर आता हूं आपके लिए daily defence update. Tejas mk2 aircraft इसी साल आज़ादी के amrit mahotsav के अवसर पर रोल आउट किया जाना था। प्लान के मुताबिक एक अच्छा खासा शो भी ऑर्गेनाइज होना था, जिसमें हमारे प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और कई और गणमान्य व्यक्ति की उपस्थिति में इसे रोल आउट किया जाना था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। जाहिर है चीन से जारी गतिरोध इसका मुख्य कारण था। दोस्तों, chief of army staff air chief marshal Vivek Ram Chaudhari दो दिन के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के banglore फैसिलिटी का दौरा शुरू किया, जहां उन्होंने Tejas mk1 LCH और HTT forty aircraft का जायजा लिया। लेकिन इंडस्ट्रियल सोर्सेज से मिले खबर के मुताबिक उन्हें सबसे पहले Tejas mk2 को दिखाया गया, जिसे लगभग असेंबल किया जा चुका है। उनको Tejas mk2 की एक पूरी प्रोग्रेस रिपोर्ट सौंपी गई। एयर चीफ मार्शल ने पिछले महीने ही कहा था कि इंडियन एयरफोर्स हर हालत में तेजस के छः स्क्वाड्रन को खरीदेगा। एयर चीफ ने एक मीटिंग भी अटेंड किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के ऑफिशियल्स के साथ, जिसमें उन्होंने Tejas mk2 programme को फास्ट ट्रैक करने के लिए बोला और जो थोड़ा काम अभी बाकी है उसे पहले उसे पहले कंप्लीट किया जाए जल्दी से जल्दी। एयर चीफ ने HAL ऑफिशियल से यह भी कहा कि भारतीय वायुसेना से जो भी हेल्प चाहिए HAL को, वो सब बिना कोई शर्त किया जाएगा और इसके डेवलपमेंटल ट्रायल्स को जल्द से जल्द कंप्लीट करने में वायुसेना अपना रोल निभाने के लिए हर तरीके से तैयार है। दोस्तों, अगर आप लोगों को याद हो तो पास्ट में डेवलपमेंटल ट्रायल्स को लेकर HAL और इंडियन एयरफोर्स में मतभेद रहे हैं, लेकिन इस विजिट में एयर चीफ मार्शल ने कह दिया कि इसमें कोई भी मतभेद नहीं हो सकता और इससे इसे पूरे सिरे से ही इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और इंडियन एयरफोर्स के बीच बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन है और किसी प्रकार का कोई मतभेद नहीं है। Tejas mk2 fighter jet का रोल आउट होना इसी महीने आज़ादी के amrit mahotsav पर होना तय था, लेकिन यह थोड़ा डिले हुआ और यह तय माना जा रहा है कि अगले कुछ ही हफ्तों में इसे रोल आउट कर दिया जाएगा। जो भी समय नष्ट हुआ उसके लिए स्पेशल एफर्ट्स किए जा रहे हैं ताकि लॉस्ट टाइम को रिकवर किया जा सके। दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि जहां HAL अधिकारियों ने एयर चीफ मार्शल को ब्रीफ किया, वो एक फैसिलिटी था जो सिर्फ और सिर्फ Tejas mk2 को डेडिकेटेड है। एयर चीफ मार्शल ने यह भी कहा कि अभी तो फिलहाल वायुसेना सिर्फ छः तेजस का स्क्वाड्रन ले रही है, लेकिन हो सकता है भविष्य में और भी स्क्वाड्रन्स की ज़रूरत पड़े। आप लोगों को याद ही होगा, मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि Tejas mk2 का दूसरा वेरिएंट ब्लॉक टू, जिसे ऑफिशियली अनाउंस भी किया जा चुका है, और यह ब्लॉक तेजस के किसी भी वेरिएंट से सबसे ज़्यादा अत्याधुनिक होगा और हमारे इंडियन इंडियन एयरफोर्स को और भी ज़्यादा मजबूत करेगा। दोस्तों, आपकी क्या राय है इसे लेकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें और एक बार जय हिंद ज़रूर लिखें कमेंट सेक्शन में। और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं ताकि आपको सारे डिफेंस अपडेट समय पर मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।